नमस्कार दोस्तों आप देख रहें एस्टोसेश टीवी और मैं हूँ आपका अपना डॉक्टर मरगांग शर्मा आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि जुलाई का महिना यानि कि साल 2022 में जुलाई का महिना आपकी राशी के लिए कैसा रहने वाला है तो मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंतक बने रहे हैं हमारे चैनल को यदि पहली बार देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भोले तो आईए शुरू करते हैं अगर आपकी राशी मेश है तो आपको मेहनत का परणाम निकट भविश्य में मिल सकता है तीसरे भाव में सूर्य और बुद्ध की युती होने से महा के पुरवार्द में कारोबार करने वाले जात्कों को फाइदा होगा नए रोजगार से संबंदित मार्ग खुलते नजर आएंगे बिजनस में आपकी य जिनियर ओफिशल्स से आपके रिष्टे समानने होंगे और इसके साथ ही सयोगियों से भी तनातनी दूर होगी आपकी राशी के नुसार बारवे भाव में ब्रहस्पती ग्रह के होने से विदेश से संबंदित नौकरी और व्यापार में उन्यती दिखाई देगी कर्म शेत पर शनी ग्रह की फूर्ण दिख्टी होने के कारण पढ़ाई में मेहनत के बाद अच्छे परिडाम मिलेंगे विद्यार्थियों को ग्यान प्राप्त करने की सही दिशा मिलेगी परतियोगिता परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं विद्यार्थियों के लिए यह समय काफी पाएंगे आपके प्रथम भाव में यानि आपकी राशी में मंगल के साथ राहू की उपस्तिती होने से विदेश में पढ़ रहे हैं या विदेशी संस्थान से जुड़े विद्यार्थियों अच्छी सफलता प्राप्त करेंगे लंबे संगर्ष के बाद ऐसे जातक विद किस्टी से महीना खुश्यां लेकर आएगा महा के पूर्वार्द में दूसरे भाव में शुक्र की उपस्तिती होने से परिवार में प्यार की बढ़ोतरी होगी घर में पहले से चल रहे वाद विवाद दूर होंगे एक दूसरे के प्रती इसनेह नजर आएगा और आपस मे भरोसा भी बढ़ेगा घर में अच्छा माहौल बनाए रखने में आपकी भूमी का एहम रहने वाली है आप अपनी वाकपटुता से घर परिवार वालों को बातों में उलजा कर साथ ले चलने में कामयाब होंगे इस दोरान आप आसानी से घर की परिशानियों को दूर करने में सफल रहे कि घर के सदस्यों के मध्द है अच्छा संबनाने में सफल रहे कि महा के पूरवार्द में सूरय और बुद' के एक सात तीसरे भाव में होने से पिता और भाई बहनों से अच्छे संबन बनेंगे आपके जरूरी है कि माता-पिता के विचारों का पालन करें आपके फैसलों में पिता का पूरा सयोग मिलेगा और उनकी सलह से आपको निरना लेने में सुविधा होगी इस दोरान भाई भेनों की भावनाओं का ख्याल रखेंगे, आपके काम में भाई भेनों को सयोग देने के लिए प्रेरित करें बात करते हैं आपके प्रेम और वेवाहिक जीवन की तो प्रेम संबंद की दृष्टी से महीन अच्छा रहने वाला है महीने के पूरवार्द में बुद्ध ग्रह की सूरे के साथ यूती से लावमेट के बीच मदृता बनी रहेगी लेकिन पंचम भाव पर शनी की पूर्ण दृष्टी होने से आपको अपने शब्दों पर विशेश रुप से ध्यान देना होगा जितना हो सके कम बोलें और सोच समझ कर बोलें यदि आप ऐसा करते हैं तो वाद विवाद से दूर रहेंगे या विवाद सुलझाने में कामयाब होंगे अगर आप धैरे रखेंगे तो मन मुटाव जैसी स्तिती दूर होगी एक दूसरे के परती विश्वास जगेगा नए यूगल के लिए खासतोर पर यह समय एक दूसरे को समझने के लिए अच्छा सावित होगा विवाहित जातकों के लिए यह समय मिला जुला रहेगा हाला कि महा के उत्रार्द में दाम पत्य जीवन पर विश्वास बनाए रखें जीवन साती के शब्दों पर विशेश तोर पर ध्यान दें आपको उनमें अपने परती प्रेम का हैसास होगा शुक्र की इच्छी स्तिती होने से सुभाविक है कि आपका लाइफ पार्टन आपसे प्रेम भाव से जुड़ेगा अपने काम से समय निकाल कर जीवन साती के साथ ज्यादा समय गुजारने की कोशिश करें आर्थिक जीवन पर आते हैं यह महीना बहुत अच्छा रहेगा इस तृष्टिकों से महीने के पूर्वार्द में ग्यारवे भाव में शनी के इस्तित होने और दूसरे भाव में शुक्र की उपस्तिती से आपको अच्छा आर्थिक लाव होगा इस दोरान सूरे के चौथ की स्तिती भी मजबूत होगी आमदनी के रास्ते खुलेंगे साथ ही आप निवेश करने का फैसला भी ले सकते हैं शेयर बाजार में निवेश करने वाले जातकों को इस समय ज्यादा फायदा होगा इस दोरान आप पुराने कर्ज से मुक्त हो जाएंगे बार्वे भाव में प्रहस्वती के उपस्तित होने से यह समय विदेशी व्यापार के लिए अच्छा रहेगा आपको बड़ी मात्रा में विदेशी धन की प्राप्ती होगी और इस समय धन संचे करने में भी सफलता मिलेगी स्वास्था की बात करें तो उसके लिए महीना मिलाजुला असर देगा इस दोरान स्वास्था में थोड़ी बहुत परिशानिया दिख सकती हैं यदि आप विवाहित हैं तो इस समय ससुराल पक से सम्मंदित परिशानिया जादा रहेंगी जिनके चलते आपके जीवन में भाग दोड़ जैसी स्तिती बनी रहेगी अपने खान-पान पर ध्यान दें क्योंकि भाग दोड़ के कारण स्वास्थे में परिशानिया सकती हैं अत्यदिक व्यस्तता के कारण भी आप मांसिक तनाव से घेरे रहेंगे और इसका असर भी सेहत पर पड़ सकता है छटे वहाव पर ब्रहस्पती की दृष्टी से खुद का ध्यान नहीं रखते हुए दूसरों की भलाई में जोटे रहेंगे इसी वज़े से आपकी दिनचर्य और खान-पान भी प्रभावित होगा यदि आप ब्लड प्रेशर या डाइबिटेस जैसी बीमारी से पेडित हैं तो इसका खराब असर आप पर पड़ेगा आपको हमारी सला है कि नियमित जान्च करवाएं और समस्या बढ़ने पर तुरण डॉक्टर की सला लें महीने के उत्रार्द में सेहत को लेकर आप पहले से थोड़ा अच्छा महसूस करेंगे खुद के अंदर ताकत महसूस करेंगे इस दोरान आपको पुरानी बिमारीों से भी छुटकारा मिलेगा हलाकि आपके लिए जरूरी है कि खान पान का ध्यान जरूर रखें और नियमित व्यायाम भी करें इस वही ने आपको जो उपाय करने हैं उनमें घर में सुन्दर कांड का पाठ करें या कराएं पर्तिदिन श्रीहनमान 40 का पाठ जरूर करें राह पे चलने वाले कुट्तों को भोजन प्रदान करें और रविवार को भैरो मंदिर जाकर इमर्ती और दूधर्पित करें प्रति दिन श्री आदित्य हर्दस रोतर का पाठ करें और सूरदेव को जल चड़ाएं तो दोस्तों ये था आपकी राशी का जुलाई 2022 का राशी फल मैं आशा करता हूँ कि जुलाई का ये महीना आपके जीवन में सुख और समरिध्धी लेकर आए आपको सभी सफल ताइम प्राप्त हो डॉक्टर मरगांग शर्मा की ओर से आपको बहुत-बहुत शुब कामना है For regular updates, follow our Instagram page right now.